हलो एन वेलकम टू जी मैक स्टूडियोज मेरा नाम है गोर की एम और आज हम बात करेंगे की मिररलेस और डी एसलार कैमराज में क्या फर्क है कुछ साल पहले तक डी एसलार कैमराज को ही सब कुछ माना जाता था लेकिन कुछ साल पहले एक नए तरह के कैमरा ने मार्केट में एंट्री ली इस कैमरे का नाम था मिररलेस कैमरा कुछ वक्त तक इस कैमरा को महज एक गुजरता दौर माना गया लेकिन ये कैमराज धीरे धीरे इतने पॉपिलर हो गए कि अब ट्रेडिशनल डी एसलार कंपनीज जैसे कैनन और निकॉन भी मिररलेस कैमराज बनाने लगी है तो आईए आद समझने की कोशिश करते हैं कि दरसल ये मिररलेस है क्या चीज और इसके और डी एसलार के बीच में क्या फर्क है DSLR कामराज का एक जरूरी हिस्सा या कॉंपनेंट एक मिरर होता है जिसकी वज़ा से हम ठीक वही फ्रेम देख पाते हैं जो हमारा लेंस देख रहा है होता यूँ है कि लाइट लेंस के जरीए कैमरा के अंदर आती है मिरर से रिफलेक्ट होके उपर की तरफ जाकर पेंटा प्रिज्म से होते हुए हमारे व्यूफाइंडर में आती है और हमें वो इमेज दिखाई देती है जब हम इमेज लेते हैं तो ये मिरर उपर की तरफ उठता है ताकि light directly sensor पे जा सके और इसी लिए उस पल भर के लिए हमारा viewfinder blackout हो जाता है mirrorless cameras में जैसे की नाम से जाहिर होता है mirror नहीं होता है इसमें light lens के जरिये directly sensor पे पड़ती है और electronically इसे viewfinder में दिखाये जाता है इसी लिए इनके viewfinders को EVF या electronic viewfinder भी कहा जाता है आईए बात करते हैं size की जाहिर है कि mirror और pentaprism ना होने की वज़ा से mirrorless camera bodies काफी छोटी बनाई जा सकती है लेकिन DSLR companies ने भी अब अपने entry level DSLRs इतने छोटे बनाने शुरू कर दिये हैं कि इन में और mirrorless में ज़्यादा फर्क नहीं रह गया है दूसरी बात ये कि अगर हम mirrorless cameras पे professional lenses लगाते हैं तो DSLR और mirrorless cameras में ज़्यादा फर्क नहीं रह जाता अब बात करते हैं battery की mirrorless cameras का size छोटा होने की वज़ा से उन में batteries भी छोटी होती है as compared to a DSLR इसकी वज़ा से mirrorless cameras की battery life बहुत कम होती है और अभी तक शायद ये mirrorless cameras का सबसे बड़ा drawback है अब बात करते हैं view finders की जैसा कि हम पहले discuss कर चुके हैं DSLRs में light lens के जरिए आती है mirror से उपर की तरफ reflect होके pentaprism से होकर view finder में दिखाई जाती है और क्योंकि इसमें कोई electronic components involved नहीं होते इसे OVF या optical view finder कहा जाता है दूसी तफ mirrorless cameras में light lens के जरिए directly sensor पे आती है और इसे electronically view finder में दिखाई जाता है इसलिए इसे electronic view finder या EVF कहा जाता है मेरे हिसाब से ये EVF का होना mirrorless cameras की सबसे बड़ी strength है क्योंकि shutter दबाने से पहले ही आपको पता लग जाता है कि आपकी तस्वीर कैसे आने वाली है बस यूँ समझे कि electronic view finder कुछ ऐसा होता है कि DSLR के LCD को लेकर आपकी आँखों के सामने लगा दिया गया आईए अब बात करते हैं आटो फोकस की traditionally DSLR का आटो फोकस mirrorless से कहीं ज्यादा तेज होता था लेकिन अब Sony Alpha 9 और Sony Alpha 6500 जैसे कामरा देखकर ऐसा लगता है कि mirrorless और DSLR के आटो फोकस में ज्यादा फर्क नहीं रह गया है अब बात करते हैं silent shooting की DSLR में quiet mode होता जरूर है जो mirror drop होने की आवाज को दबा देता है लेकिन फिर भी थोड़ी आवाज होती जरूर है mirrorless cameras में electronic shutter होने की वज़े से silent mode possible है जिसमें जरा भी आवाज नहीं होती अगर आप कोई ऐसा event shoot कर रहे हैं या मेरी तरह किसी film set पे shoot कर रहे हैं जहां बिलकुल भी आवाज नहीं कर सकते तो ये silent shooting mode बहुत ही काम का है अब बात करते हैं image stabilization की image stabilization या vibration reduction जैसे सिनिकॉन बुलाता है DSLR में होता जरूर है मगर ये lens में built-in होता है और आम तोर पर image stabilized lenses काफी महंगे होते है mirrorless cameras में अकसर ये technology camera body में होती है इसका मतलब ये है कि आप इन बाडिज पे कोई भी lens इस्तमाल करें आपको stabilized image मिलेगी तो DSLR या mirrorless कौन सा बहतर है दोनों ही technologies बहुत तेजी से बदल रही है और कुछ features जो पहले सिर्फ DSLR में मिलते थे वो अब mirrorless में आ गए हैं और mirrorless के कई features अब DSLR में आ गए हैं आपके लिए कौन सा बहतर है ये जानने के लिए आपको अपनी photography style के हिसाब से एक list बनानी होगी कि आपके लिए क्या सबसे ज़्यादा जरूरी है चोटा size, battery life, EVF या silent shutter मैं मिसाल के तौर पे दोनों ही कामरा का इस्तमाल करता हूँ रोज मर्रा की जिन्दगी में मैं mirrorless इस्तमाल करता हूँ क्योंकि चोटी size होने की वज़ह से मैं इसे अपने bag में डाल सकता हूँ दिन में EVF के जरिये मैं video shoot कर सकता हूँ जो DSLR में possible नहीं है और सही adapter लगा के मैं mirrorless body पे कोई भी lens इस्तमाल कर सकता हूँ लेकिन हाँ professional और commercial photography के लिए मैं अब भी भी DSLR का इस्तमाल करता हूँ क्योंकि मेरे lenses और मेरी बाकी accessories जैसे flash और studio lights अब भी भी DSLR के साथ जादा compatible है तो लोग मुझे से अक्सर ये पूछते हैं कि क्या DSLR cameras का दोर गुजर चुका है क्या DSLR cameras हत्म हो जाएंगे तो मेरा जवाब ये है कि भले ही mirrorless camera technology आने वाले वक्त में photography को बिलकुल बदल देगी लेकिन DSLR cameras भी इतनी जल्दी कहीं नहीं जाने वाले इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजे और कोई सवाल हो तो comments में जरूर पूछे और हमारे चानल G Max Studios को subscribe जरूर कीजे अगले वीडियो तक बाबाए